Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं CITS Admission 2021 के बारे में। देखिए, CITS की एडमिशन 2021 है, वो उसकी ऑनलाइन फॉर्म लिंक एक्टिवेट कर दी गई है, स्टार्ट हो चुका है। तो जितने भी ITI pass out candidate हैं, CITS 2021 का फॉर्म फिल करना चाहते हैं, cits course आप करना चाहते हैं, तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। इसमें काफ़ी सारा इन्फॉर्मेशन मिलेगा, क्योंकि ऑलमोस्ट अभी जो new ITI pass out candidate हैं, यहाँ पहले भी हैं, यहाँ पर लगभग 50 टू 60% ऐसे कैंडिडेट हो गए। आखिर में 60 यहाँ पे CITS है क्या ये नहीं पता है उनको, किसको करना चाहिए। हाँ, एडमिशन निकला है फॉर्म तो सब भरो, ऐसी बात नहीं है, सभी कैंडिडेट को नहीं भरना है। आपको इसमें चॉइसेस है, आपको क्यों आई CITS करना चाहिए, क्या बेनिफिट्स मिलेगा, ये कोर्स करने का मतलब क्या होता है, और बेनिफिट्स मिलेगा तो कितनी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेगी, अगर नहीं ज़्यादा बेनिफिट तो क्यों हम एक भीड़ का हिस्सा बनने जाएं और एक साल वेस्ट करें। तो आज की वीडियो में यही सारी डिटेल्स बताऊंगा। वैसे CITS बहुत अच्छा है, लेकिन जो कैंडिडेट को करना ही नहीं है तो वो क्यों करे, मैं इसकी सारी जानकारी इस वीडियो में दूंगा कि किसे करना चाहिए, किसे नहीं करना चाहिए, क्या फ़ायदा होगा और कैसे फॉर्म फिल करना है, उसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं। जितने भी ITI पास हो, डिप्लोमा बच्चे हैं, इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसमें सारी डिटेल्स बताऊंगा, तो दोनों कैंडिडेट इस वीडियो को कंटिन्यू कीजिएगा। तो यही देख सकते हैं, ये हाईलाइट हो चुकी है। सबसे पहले ये 19 जुलाई से ही कंटिन्यू आप ही चुके, इसकी प्रोस्पेक्टस यहाँ पे सारी चीज़ें अपलोड कर दी गई है। यहाँ पर सबसे पहले मैं बात करूं कि अबाउट CITS के बारे में, इसमें कौन-कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें एलिजिबिलिटी कंडीशन जो मांगी जाती है, NTC या फिर NAC certificate आपके पास होनी चाहिए। होपफुली अगर आपने ITI pass out किया तो आपके पास NTC certificate होगा, यानी कि नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट। और अगर आपने ITI पास करके अप्रेंटिसशिप किया है तो आपको NAC भी आपके पास होगा। नेक्स्ट, ITI आपका NAC certificate और कैंडिडेट के पास एक टेंथ कैंडिडेट के पास होता है। टेंथ कैंडिडेट के पास कैसे होता है, जैसे कि टेंथ पास किया है वो और इलेक्ट्रिशियन ट्रेड से जैसे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में वैकेंसी जाती है, तो उन लोग का कोर्स जो होता है तीन साल अप्रेंटिसशिप करता है, तीन साल करने के बाद उसको NAC certificate by NCVT द्वारा मिल जाती है, तो वो कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट, कोई CTS करता है नहीं, जो कि क्राफ्टमैन टाउनशिप आपकी जो स्कीम आई हुई थी, जैसे कि आपका BHE यहाँ पे रांची में निकला था, इसी तरह बहुत सारे निकलता है जो कि करती है, तो CTS से भी आपने ITI किया है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। Then यहाँ पर सीधी सी बात, NTC NAC होगा, अप्लाई कर सकते हैं। NCT, NCVT certificate in relevant trade, जो कि ट्रेड यहाँ पर मैं जानकारी देने वाला हूँ कौन कौन से ट्रेड एलिजिबल हैं, या फिर आपने डिप्लोमा डिग्री किए हैं वो भी कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। देखिए, इसमें फिल करने के लिए कुछ एग्जामिनेशन फ़ी रखी गई है, जो कि पाँच सौ रुपया जनरल और EWS वाले कैंडिडेट को देना होगा, OBC candidate को देना होगा, और जितने भी ST SC PH candidate या फिर वीमेन कैंडिडेट होते हैं उनको RS तीन सौ रुपया आपको पेमेंट करनी है। टोटली ऑनलाइन पेमेंट यहाँ पर आपका होने वाला है। देखिए, यहाँ पर सिलेक्शन होने के बाद जो आपको यहाँ पे लोकेटेड की जाएगी वो आपका या फिर आपके I T O T college में यहाँ पर होती है, जो कि ट्रेनिंग कराई जाती है। एक साल की ही ट्रेनिंग इसमें होती है और सबका एक एंट्रेंस एग्ज़ाम्स होता है और एग्ज़ाम जो आपका होगा अलग अलग सिटी में, यानी कि हर एक स्टेट के एक पॉपुलर जो भी सिटी यहाँ पे चॉइस कर लिया जाता है और सब में होगा। हर एक स्टेट में एक एक यहाँ पे लोकेटर रखा गया, एग्ज़ाम सिटी बनाने की पूरी कोशिश की गई है। तो वहाँ पर आपकी एग्जामिनेशन आपकी होगी और सेंटर होगा। और जो एग्ज़ाम आपकी होने वाली है कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है एक, जितने भी कैंडिडेट फॉर्म फिल करेंगे सबका एंट्रेंस टेस्ट होगा। और ये एंट्रेंस आपका 20 से 21 जुलाई यानी सॉरी 20 और 21 अगस्त को होने वाला है। अलग अलग डिवीजन में आपकी एंट्रेंस एग्जामिनेशन ली जाएगी। एनुअल एग्जामिनेशन यहाँ पर बताया गया है, जो कि आप देख सकते हैं ड्यूरेशन अक्टूबर 2021 टू सितंबर 2022 ये आपकी यहाँ पे ड्यूरेशन होने वाली है। और यहाँ पर 19 जुलाई से लेकर 2 अगस्त तक इसका जो फॉर्म है आप फिल कर सकते हैं, अभी अवेलेबल है, इसकी लिंक एक्टिवेट कर दी गई है। जो भी कैंडिडेट फॉर्म फिल करना चाहते हैं वो आज ज़रूर फिल कीजिएगा। यहाँ पर कोई भी अपर एज लिमिट नहीं रखा गया है, 18 साल से आप ऊपर हो चुके हैं, आप ज़रूर अप्लाई करें। कुछ ज़रूरी इनके बारे में और इन्फॉर्मेशन दे दूँ तो मैंने बताया 19 जुलाई से 2 अगस्त तक फॉर्म फिल करना है। और इसकी जो हॉल टिकट यानी कि एडमिट कार्ड आपके डाउनलोड होने स्टार्ट हो जाएंगे 9 अगस्त से लेकर 16 अगस्त के बीच में। एग्जामिनेशन आपका मैं बता चुका हूं कि कब आपकी एग्जामिनेशन यहां पर होने वाली है, 20 और 21 अगस्त को एग्जामिनेशन हो। तो ये चीज़ है, ये प्रोस्पेक्टस है, ये सारी ट्रेड से रिलेटेड यहाँ पर जानकारी दी गई है। आप यहाँ पर अपना ट्रेड चेक कर सकते हैं, प्लम्बर है, सेक्रेटरियल आपके प्रैक्टिस हिंदी है, ऑफिस मैनेजमेंट है, उसके बाद आपको यहाँ पे मैकेनिक मोटर व्हीकल वाले मिल जाएंगे, मैकेनिक डीजल है, मैकेनिक ग्राइंडर है, कई सारी ट्रेड यहाँ पर जैसे कि फिटर, इलेक्ट्रिशियन, मैकेनिक आप बहुत सारे ट्रेड यहाँ पर देख सकते हैं जो कि यहाँ पे मायने रखी गई है। आप यहाँ पर डिटेल वाइज चेक कर सकते हैं, क्योंकि सारी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। ये प्रोस्पेक्टस का मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। यहाँ पर N S T I I O T S यानी कि कहाँ कहाँ आपकी ट्रेनिंग होगी, कौन सी कॉलेज में कितनी वैकेंसी है और कैसे आपको यहाँ पर जॉब मिलेगी, अदरवाइज सारी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर दिखाया गया कितना कितना वैकेंसीज आपको मिलेगी, यहाँ पर कौन से कॉलेज में कितनी कितनी पोस्ट पर है, तो उसी के अनुसार यहाँ पर अप्लाई करें। देखिए हर साल बारह हज़ार कैंडिडेट CITS करते हैं दोनों कॉलेज में मिला के, तो हर साल इतना ही सीट्स होती है, अपना अपना हिसाब से देखें और वहाँ पर अप्लाई करें। तो ये full information CITS admission 2021 की हो गई। होपफुली इससे रिलेटेड कुछ भी अदर जानकारी आपको जनरली नहीं जाननी चाहिए, अदरवाइज जानी चाहिए तो आपको कमेंट कीजिए आप। मैं सिलेबस से लेकर एग्जाम प्रोसेस क्या होता है, कैसा एग्जाम होता है, मैं उसकी एक बार डिस्कस कर दूंगा। चलिए अब मैं ये बता देता हूँ कि किसको ये फॉर्म फिल करनी चाहिए। CITS का मतलब बेसिकली होता क्या है। देखिए यहाँ पर CITS का फुल फॉर्म दिया गया, पहले देख लीजिए, craft instructor training course. CITS का मतलब सिर्फ यही होता है, उससे अलावा इसके अलावा कोई जॉब को जानने की जरूरत नहीं। इसी में आपका टोटली समझ आ जाना चाहिए। बेसिकली C I CITS जो है वो एक आईटीआई के बाद एक कोर्सेस होती है, जिस कोर्सेस को करके आप गवर्नमेंट टीचर बन सकते हैं। गवर्नमेंट टीचर वो भी आईटीआई कॉलेज में, या फिर आप चाहें तो प्राइवेट टीचर भी जा सकते हैं CITS करने के बाद। आ, कई कई सारे ऐसे होते हैं आईटीआई करके और डिप्लोमा करके डायरेक्टली प्राइवेट टीचर बन जाते हैं, तो वैसे भी बनता है। लेकिन गवर्नमेंट टीचर अगर आप बनना चाहते हैं तो CITS ज़रूरी है आजकल की डेट में। ये पहले ज़रूरी नहीं रही थी, लेकिन 2014 से ये रूल्स लागू कर दी गई है, कोर्सेज लॉन्च कर दिया गया और आजकल की डेट में 2022 तक ऑलमोस्ट सारे गवर्नमेंट कॉलेज में 80% यहाँ पर CITS ज़रूरी है। यहाँ पर कि प्राइवेट कॉलेज में भी ये डिमांडेड होने लगी है, नहीं तो आपको मान्यता रद्द कर दी जाएगी। तो अगर आप CITS course करेंगे तो सिर्फ आप गवर्नमेंट आईटीआई टीचर ही बन पाएंगे, एक्स्ट्रा किसी भी चीज़ में मैं आपको बेनिफिट्स देखने को नहीं मिलेगी। अतः इससे यह डिस्कशन निकलता है कि अगर आपको गवर्नमेंट टीचर बनना है, एक इंस्ट्रक्टर बनाना, एक इंस्ट्रक्टर बनना, आपको आईटीआई स्टूडेंट को आपको पढ़ाना अच्छा लगता है, आपका पैशन है पढ़ाना, तभी ये कोर्स करें, वरना ये कोर्स करने से आपको कुछ ज़्यादा बेनिफिट्स आपको नहीं देखने को मिलेगी। हाँ, अगर आप कोई PMKY में, में जाना चाहता है तो वहाँ पर भी आपको ये काम आएगी, लेकिन सोच रहे हैं इससे करने के बाद हमको रेलवे में या फिर किसी भी अदर PSU सेक्टर में हमको जॉब्स में बेनिफिट्स मिलेगी, तो ऐसा कुछ नहीं, आपको इसके अलावा कहीं पर भी कोई भी बेनिफिट्स आपको नहीं मिलेगी। आप ये भी बन, आप ये भी सुनना चाहोगे सर गवर्नमेंट जब हमको जॉब लगेगी टीचर में तो उसका क्या प्रोसेस होगा, जैसे CITS करते हैं उसके बाद डायरेक्टली लग जाती है, तो जी नहीं गाइस, CITS करने के बाद आपको कम से कम 2 से 3 साल का आपके पास एक्सपीरियंस भी होनी चाहिए टीचिंग का, तभी आप उसमें अप्लाई कर पाओगे। यानी एक लंबा प्रोसेस है आईटीआई टीचर बनने के लिए, लेकिन अभी कंपटीशन बहुत इसमें कम है, तो जो भी ज़रूरी आप ज़रूर कर लें, आने वाले समय में इसकी डिमांड बहुत ही बढ़ने वाली है। तो जो भी कैंडिडेट इंस्ट्रक्टर बनना चाहते हैं तो वही CITS करें, अथवा इस फील्ड से हट जाएं और अपने कहीं दूसरे फील्ड में आप तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि कहीं पर भी अपने IGCR की निकली है, DFCCIL की निकले, तो उसमें ज़्यादातर आप फोकस करें, अभी उसमें इससे ज़्यादा भविष्य आपको इसमें मिलेगी। ज़्यादा होड़ मचाने की ज़रूरत नहीं है कि सब आईटीआई निकला तो सभी अप्लाई करो, सबको बनना है, बाद में पता चला आपका पैशन ही नहीं है, आपकी जेल की तरह ये ज़िंदगी लगेगी आपको। और जो इसके लिए पैशन है वो सबसे अच्छा है ये जॉब, तो वो जाके कर सकते हैं गाइस। तो सारी चीज़ें मैं यहाँ डिस्कस कर चुका हूँ। और एक बात, इसमें जब आपकी सैलरी जॉब लगेगी गवर्नमेंट टीचर में, ये भी जान लीजिए, सैलरी आपकी ऑलमोस्ट पच्चीस हज़ार से लेकर अट्ठाईस हज़ार के बीच में आपकी स्टार्टिंग होती है और ज़्यादा से ज़्यादा चालीस से पचास हज़ार तक जाती है। उससे ज़्यादा गवर्नमेंट टीचर आईटीआई में कभी ज़्यादा सैलरी आपको नहीं बढ़ने वाली, बस उतना ही रहेगी आपकी। तो आप देख लीजिए आपको क्या बेनिफिट्स लगता है, अप्लाई करना चाहते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, अप्लाई करें। आपको इसकी वीडियो चाहिए तो वो भी बता दीजिए, मैं इसकी वीडियो लेकर आ जाऊंगा। तो होपफुली वीडियो यूजफुल लगी हो, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। चैनल पे नए हैं तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।